लालची कुत्ता। एक गाँव में एक लालची कुत्ता रहता था। वह गाँव में घूम घूम कर खाने की तलाश करता था। वह इतना लालची था कि उसे जितना भी खाने के लिए मिलता था, उसे कम ही लगता था। गाँव के दूसरे कुत्तों के साथ पहले उसकी अच्छी दोस्ती थी, लेकिन उसकी इस आदत की वजह से सभी उससे दूर रहने लगे। लेकिन उसे कोई फर्क नहीं पड़ा। उसे सिर्फ अपने भोजन से मतलब था। कोई ना कोई आते जाते उसे खाने के लिए कुछ ना कुछ दे ही देता था। उसे जो खाने को मिलता उसे वो अकेले ही चट कर जाता। एक दिन उसे कहीं से एक हड्डी मिल गई। हड्डी को देखकर उसकी खुशी का ठिकाना न रहा। उसने सोचा कि इसका आनंद तो अकेले ही लेना चाहिए। ये सोचकर वो गाँव से जंगल की ओर जाने लगा। रास्ते में वह पुल के ऊपर से नदी पार कर रहा था। तभी उसकी नज़र नीचे नदी के ठहरे हुए पानी पर पड़ी। उसे समय उसी उसी समय उसकी आँखों में सिर्फ हड्डी का लालच था। उसे ये भी पता नहीं चला कि नदी के पानी में उसका ही चेहरा नजर आ रहा है। उसे लगा कि नीचे भी कोई कुत्ता है, जिसके पास एक हड्डी है। उसने सोचा कि क्यों ना उसकी भी हड्डी छीन लूँ तो मेरे पास दो हड्डियाँ हो जाएँगी। फिर मैं एक साथ दो हड्डियाँ के मज़े से खा सकूँगा। ऐसा सोचकर वह जैसे ही पानी में कूदा, उसके मुँह से हड्डी सीधे नदी में जा गिरी। मुँह से छूटकर हड्डी के पानी में गिरते ही कुत्ते को होश आया। उसे अपने लिए उसे अपने किए पर पछतावा हुआ। कहानी इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें कभी भी लालच नहीं करना चाहिए। लालच करने से हमारा ही नुकसान होता है।